नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है WellSoon Pharmacy में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए Dabur की तरफ से एक प्रोडक्ट लेके आया हूँ जो कि आपने कई बार आपके जो है घर में देखा भी होगा, अगर आपके वैद्य साहब ने या डॉक्टर ने प्रेस्क्राइब किया होगा तो। इसका नाम है juri tap। ये तीस एम एल क्वान्टिटी में आता है, इस तरीके की बोतल होती है, ठीक है। तो ये क्या काम करता है, आप इसका कैसे उपयोग कर सकते हैं, कितना लेना चाहिए, कैसे देना चाहिए और कब इसको दिया जाता है, ये सब मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, इसको बनाती है Dabur company, जो कि juri tap के नाम से आपको जो है किसी भी फार्मेसी पे देखने के लिए मिल जाता है। बेसिकली ये जो है एक पौधा होता है कालमेघ, ठीक है, जो कि आयुर्वेद में काफ़ी इसके बारे में बताया हुआ है, तो उसका ही एक्सट्रैक्ट निकाल करके ये जो है बनाया हुआ है। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, अगर इसकी कंपोजिशन की बात की जाए तो इसके जो है हर एक पंद्रह एम एल के अंदर जो है तीन सौ मिलीग्राम जो है कालमेघ का जो है एक्सट्रैक्ट होता है, ठीक है। बाकी इसमें प्रिजर्वेटिव होते हैं जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो बेसिकली ये क्या करता है, देखिए यहाँ पे उन्होंने लिख रखा है इम्यूनिटी को बढ़ाएं। ये पीने में थोड़ा सा कड़वा होता है, तो जो मलेरिया हो जाता है, डेंगू हो जाता है, मलेरिया हो जाता है, या बुखार में बहुत तेज़ जब बुखार हो रहा है, आपका बुखार नहीं टूट रहा है, तब जो है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या आपके डॉक्टर जो है जब बताते हैं तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये आपके काफ़ी सारी चीज़ों को जो है फ़ायदा देता है, जैसे लीवर, ठीक है। जैसे हम मलेरिया में दवाई खाते हैं तो वो क्या करती हैं, कहीं ना कहीं लीवर पे जो है अपना असर छोड़ जाती हैं, आपकी किडनी पे भी थोड़ा सा असर छोड़ती हैं। लेकिन ये जो कालमेघ है, ये जो juri tap है, ये उसको और मजबूत करता है लीवर को, ठीक है। जो वहाँ पर जो उसके बैक्टीरिया कह लीजिए, जो डेंगू के मलेरिया के जो पैरासाइट्स होते हैं, वो क्या करते हैं कि हमारे ब्लड में रेड ब्लड जो होता है, रेड ब्लड सेल, उसके जो है अंदर घुस जाते हैं, जिसकी वजह से हमको ज़्यादा दिक्कत होने लग जाती है और वो हमारे लीवर को भी डैमेज करने लग जाते हैं। तो ये क्या करता है, उसकी जो है ग्रोथ को घटा देता है, ठीक है, और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ रखता है ये, ठीक है, एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है, एंटीबैक्टीरियल है जैसे कि मैंने बताया, इम्यूनिटी को बढ़ाता है, जिससे कि आपको जो है साइनोसाइटिस जो हो जाता है, जो छींकें आती रहती हैं आपको बार बार, उससे बचाता है, आपको बार बार बुखार होने से बचाएगा, ठीक है। मलेरिया में आपको जो है फ़ायदा देता है। जैसे मैंने बताया आपके जो है हिपैटोप्रोटेक्टिव है, यानी कि आपके लीवर को प्रोटेक्ट करता है ये। एंटी इन्फ्लेमेटरी या सूजन जो कहीं पे भी आई होगी, होगी आपके शरीर के अंदर, उसको जो है आपको बचाता है। आपके जो है पाचन क्रिया को भी अच्छा करता है। तो ये जो है पाचन क्रिया के लिए बहुत बढ़िया है। हालांकि पीने में कड़वा होता है, पीने का जहाँ तक इसकी बात है, इसके डोजेज की बात है, तो आपने जो है ये पाँच से दस एम एल जो है आप ले सकते हैं। आ, ये डिपेंड करता है आपकी एज पे, वेट पे, ठीक है। यहाँ पे भी आप इसमें देख सकते हैं पाँच से दस एम एल या एक से दो चम्मच इसमें लिखा हुआ है। हालांकि ये जो है डिपेंड करता है कि आपकी तबीयत कितनी ज़्यादा ख़राब है, और ये जो है वैद्य आपको देख कर ही, आपको एग्जामिन करके ही डॉक्टर आपको देते हैं कि कितना आपको ये लेना है, ठीक है। जब भी लेना है आपने इसको शेक कर लेना है, हिला लेना है इस बोतल को। कुछ इस तरीके का लिक्विड आता है इसके अंदर, तो आपने हिला करके ही ये लेना होता है। प्राइस की बात करें तो पचपन रुपये की आपको ये तीस एम एल की बोतल देखने के लिए मिल जाती है। एक्सपायरी आपने देख कर ही लेनी होती है। इसको जो मार्केट करती है कंपनी वो Dabur है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो ये जो है कालमेघ आज से यूज़ नहीं हो रहा है, काफ़ी टाइम से यूज़ किया जा रहा है। इसकी टैबलेट भी आती है, तो आप इसका टैबलेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप ये खाने में दिक्कत देता है तो आपको, ठीक है। तो अगर आपको किसी भी तरीके की दिक्कत है, एंटी बैक्टीरिया बैक्टीरिया की दिक्कत है, डेंगू है, मलेरिया मलेरिया है, या आपको जो है अंदर कहीं पे भी सूजन आई हुई है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जहाँ तक साइड इफ़ेक्ट की बात है तो भैया इसका साइड इफ़ेक्ट कोई ऐसा अभी तक नोटिफाई नहीं हुआ है जो हम आपको यहाँ पे बताएं। हाँ, इससे जो है आपका पेट अपसेट हो सकता है, तो इसको खाने के बाद आपको लेना चाहिए, ठीक है। बाकी आपने इसको जो है अच्छे और साफ़ स्थान पर रखना चाहिए, बच्चों के पहुँच से इसको दूर रखना चाहिए। कुछ और जानना चाहते हैं इसके बारे में तो आप हमें लिख सकते हैं। तो चलता हूँ दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक बने रहने के लिए। उम्मीद करता हूँ आज आपको इसके बारे में पता चल गया होगा कि लोग इसका इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा क्यों करते हैं।